अक्सर चुनाव में कोई ना कोई बयान, कोई भी राजनीतिक बयान, जुमला या कोई भी ऐसा नारा बार बार चर्चाओं में आ जाता है जिसकी बार बार जिक्र किया जाता है। इस बार उपचुनाव है उत्तर प्रदेश में और इस बार का जो जुमला, नारा या बयान कहें वो है कटेंगे तो बटेंगे, मिलेंगे तो बढ़ेंगे, मिलेंगे तो जीतेंगे। इसी को लेकर मेरे साथ मौजूद हैं कुछ Muzaffarnagar के Muslim समाज से जुड़े बुद्धिजीवी वर्ग से के लोग, वकील भी हैं, तमाम और क्षेत्र से लोग हैं। उन्हीं से पूछूंगा कि जिस तरह से ये batenge to katenge, मिलेंगे तो बढ़ेंगे, मिलेंगे तो जीतेंगे, क्या है, क्या कहना चाहेंगे इसको?
जैसे यहाँ चुनाव चल रहा है, ये उपचुनाव है, उसी वक्त अमेरिका के अंदर भी चुनाव चल रहा है, उसे भी हम देख रहे हैं। वहाँ जब बात हो रही है तो टैक्सेस की बात हो रही है, पॉवर्टी ख़त्म करने की बात चल रही है, इलेक्ट्रिसिटी अच्छी करने की बात चल रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बात चल रही है। यहाँ हम देखते हैं कि बात जो होती है वो कम्युनल होती है, जातिवाद पे होती है। पार्टी कोई भी हो, सब इस तरह दिखाते हैं कि उन्हें मैग्नेटिक पावर ला के लोगों को अपनी तरफ खींचना है या लोगों को डिवाइड करना है। उस चीज़ के लिए हम सोचते हैं आने वाली जनरेशन पे क्या प्रभाव पड़ेगा। जहाँ बात करनी थी इलेक्ट्रिसिटी की, लाइट की, नौकरियों की, इंफ्रास्ट्रक्चर की, वहाँ हम बात करते हैं जातिवाद की, आरक्षण की, बेसिक जो नीड है आदमी की उसकी कोई बात नहीं होती। इस तरह के नारे जो हैं देखते हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग जो होते हैं इस तरह के नारों को फॉलो करने वाले भी होते हैं।
आप क्या कहेंगे इस बार जो उपचुनाव है उसमें कोई बटने के बाद कटने की बात कह रहा है, कोई जुड़ने के बाद बढ़ने की बात कह रहा है, तमाम राजनीतिक पार्टियों के द्वारा अलग अलग इस तरह की बातें सामने आ रही है, क्या कहें, क्या है आखिर ये?
ये सब एक पॉलिटिकल पॉइंट्स है, सिर्फ लालच, मेरी सत्ता नहीं जानी चाहिए, मेरी कुर्सी नहीं जानी चाहिए। आज एक माननीय मुख्यमंत्री जी जो इतने बड़े आस पद पर आसीन हैं, उसके बाद एक मैं एक आम पब्लिक, एक आम आदमी अगर इस चीज़ की कोई कहता है तो चलो उसे इग्नोर किया जा सकता है, लेकिन एक ज़िम्मेदार संवैधानिक पद पर बैठने के बाद इस तरह की लैंग्वेज का इस्तेमाल करना ये एक दुर्भाग्य है। और मैं माननीय मुख्यमंत्री से ये अपील करूँगा कि आप सदा मुख्यमंत्री रहो, लेकिन ज़रा सा ऐसे भाषण मत दो जिससे समाज में एक जहर घुल जाए, क्योंकि उसके आने वाली जो नई जनरेशन है उसमें इतना बुरा हाल हो रहा है, इतना बुरा हाल हो रहा है, एक भाईचारा हिंदुस्तान में जो है वो ख़त्म होने जा रहा है। सदा सदा उम्र सारी ना वो रहेंगे ना हम रहेंगे, जितनी उम्र है ऊपर वाला सबको अच्छे सम्मान के साथ ज़िंदगी दे, यही ऊपर वाले से प्रार्थना दुआ करता हूँ। और यही कहता हूँ कि हमारे नेताओं को सद्बुद्धि दे ऊपर वाला, और भाईचारे के साथ जीत हार जिसकी भी है वो नसीब है, हम ये नहीं कहते जीत हार जिसकी भी है वो नसीब से है, लेकिन भाईचारे के साथ इलेक्शन लड़ा जा, इससे जो है मैदान जंग ना बनाया जा। और बाकी जो है बस हम तो ये अपील करेंगे कि भाई इन चीज़ों पे अब हम कहीं ना कहीं हम भी इसके ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि जब एक संवैधानिक पद पर कोई भी नेता, बहरहाल कोई भी नेता इस तरह के बयान देता है तो हमें चाहिए कि हम पब्लिक, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, नुकसान सबका है, खाली मुसलमान एक वर्ग विशेष का नुकसान नहीं है, इसमें सभी का नुकसान है। इसमें education पे फ़र्क पड़ता है, कारोबार पे फ़र्क पड़ता है, निजी ज़िंदगी पे फ़र्क पड़ता है। तो मैं इसके लिए यही कहूँगा कि हमें पब्लिक को इसका विरोध करना चाहिए और भाईचारे को कायम रखते हुए इलेक्शन हो या जो भी कुछ हो उसे सही सलामत पार करना।
निश्चित तौर पर चुनाव आते जाते रहेंगे, जीत हार भी होगी, लेकिन भाईचारा प्रभावित नहीं होना चाहिए। आपको क्या लगता है जब चुनाव आते हैं, जब तभी इस तरह के नारेबाजी क्यों शुरू हो जाती है, और इस बार जो नारेबाजी है इसका क्या मायने है, क्या आपको लगता है?
इसका मायने तो ये है जी, सीधम सीधा कि हिंदू मुस्लिम में फूट गिरो और राज करो। लेकिन ये बहुत शुरुआत हमारे मुख्यमंत्री ने जो शुरू की है बहुत गलत की है। ईद त्यौहार पे अब ये हमारे अभी ये दिवाली पर्व गया है, इसमें हिंदुओं के यहाँ भी मिलने के लिए गए। ईद पे हमारे यहाँ हिंदू हिंदू भी मिलने के लिए आते हैं, एक दूसरे का मान सम्मान करते हैं। लेकिन प्रदेश का मुख्यमंत्री ऐसी घटिया बात बोलेगा तो ये बहुत घटिया बात है। ये सिर्फ इलेक्शन जीतने वाली बात है। इलेक्शन से पहले तो ये बात नहीं आई, इलेक्शन से पहले को आती तो बांटती, लेकिन हिंदू मुस्लिम को बांट दो, क्योंकि 20 परसेंट मुसलमान है और 80 परसेंट हिंदू है। जब हिंदुओं को 80 परसेंट मान के ये भी खतरे में बदला रहे अपना आप को कि बटोगे तो कटोगे, तो कौन कटेगा? मुख्यमंत्री या तो ये कह रहे हैं कि सीधा सीधा मुसलमानों को काट दो और अपनी जान बचा लो, अपनी कुर्सी बचा लो। अब से पहले तो कोई खतरे में नहीं था, अब मुसलमान के आने पे खतरे में आ गया। केवल 20 परसेंट, अभी यहाँ 20 आदमी एक जगह इकट्ठे हो जाओ, अस्सी एक जगह खड़े हो जाओ, तो क्या कर लेंगे वो? 20 वाला तो हथियार लेके भी मरेगा जब भी कुछ नहीं कर पाने का, और 80 परसेंट वाले वैसे डले से भी मार देंगे। लेकिन ऐसी
तो Muslim Muslim समाज के समझ में क्या आ रहा है इस, इस ये जो बार बार कहा जा रहा है batenge to katenge, इसका आप लोगों की समझ में क्या है, कुछ आया समझ में, मतलब क्या हो सकता है?
वो हमारी समझ हमारी समझ में तो यार आप अपनी कुर्सी बचा लो किसी भी तरह से।
क्यों वकील साहब, क्या क्या कहना चाहते हैं लोग, क्या इससे क्या लगता है? हालांकि अभी आपने भी कहा शुरुआत बीजेपी ने जरूर की, उसके बाद सपा ने भी इसमें शुरुआत कर दी, बसपा ने भी कर दी।
और पार्टी ने भी
बसपा कह रही है कि मिलेंगे तो बढ़ेंगे, सपा कह रही है मिलेंगे तो आगे बढ़ेंगे, जीतेंगे। तो मतलब क्या है सब कुछ कुल मिला, क्या लगता है आपको?
इस तरह से नारों से एक मैसेज होता है कि जो 20 परसेंट है या 25 परसेंट Muslim है, ये आतंकवादी हैं, ये दबंग हैं और ये जुल्म पे उतर जाएंगे। तो अगर सब लोग एक नहीं रहेंगे तो ये लोग लड़ेंगे, झगड़ा करेंगे। जबकि सदियों का इतिहास रहा है, सब प्यार मोहब्बत से रहते आ रहे हैं। एक मिनट दिल्ली में जगह देख क्या जहाँ मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा सब एक साथ है, तो सबको प्यार मोहब्बत से रहना है। ये नारे चुनाव में चलते हैं फिर ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन इनका प्रभाव जो होता है वो नुकसानदेह होता है।
आपको क्या लगता है चुनाव में इस तरह के नारेबाजी से कोई प्रभाव पड़ेगा, सिर्फ चुनाव के लिए है या कुछ और?
वैसे ज़्यादातर तो चुनाव के लिए होता है। जब चुनाव चुनाव होते हैं तो ये नारे ऐसे ही लगाते हैं और हिंदू मुस्लिम को बांट देते हैं और चुनाव के बाद ख़त्म हो जाता है। तो उसी पे शेर कहा था कि ये सियासत फसादात की और कब तक रची जाएगी, ये सियासत फसादात की और कब तक रची जाएगी, हमको बेबस किया जाएगा, उनको तलवार दी जाएगी। ए ए मेरे वक्त के मुनसिफ़ो, कुछ तो अपनी ज़बान से कहो। ए मेरे वक्त के मुनसिफ़ो, कुछ तो अपनी ज़बान से कहो, मेरे असलाफ़ की ये ज़मीं कब मेरे नाम की जाएगी। तो इसीलिए हम तो बस अपना जीने का हक मांग रहे हैं। सदा दिन दुनिया में कोई नहीं रहा, सब सबको जाना है, मौत को भी मौत आनी है। तो इसीलिए प्यार मोहब्बत से इस गुलदस्ते को और इस, इस देश को चला लो, तुम ही जी लो, तुम ही बैठ जाओ, मगर यह है कि पब्लिक को जीने दो, इंसानियत जिंदाबाद।
बहुत खूब, बहुत अच्छे अंदाज में आपने पूरी बात रखी। आप आप बताइए कि जो batenge to katenge वाली बात समझ में आ रही है, लेकिन ये फिर दोबारा से जो दो अन्य राजनीतिक पार्टी बसपा सपा की तरफ से भी कहा गया आगे बढ़ेंगे या जीतेंगे, उसका कुछ
मैं बोल नहीं नहीं, इसका प्रभाव तो देखो पब्लिक में देखने को मिलता ही है। बाकी ये जो batenge to katenge का जो स्लोगन दिया गया था, ये माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जब बांग्लादेश में वहाँ आतताइयों का आतंक उतरा था, तब ये नारा दिया गया था। उन्होंने वहाँ उन सबको एकत्रित करने के लिए ये कहा था कि बटोगे तो कटोगे। वो सब एकत्रित हुए, वहाँ की राजधानी पे इकट्ठा हुए तो उनकी जान बची। लेकिन यहाँ की राजनीति में रोटियाँ सेकने के लिए इसे यहाँ पे भी ले आया, लाया गया हिंदुस्तान में भी, ठीक है ना। अब इसे पब्लिक इसे नकार के अपना जनादेश करेगी। ये इनका त्यौहार है, इसे ये अपने तरीके से मनाना चाह रहे हैं सभी राजनीतिक लोग, जैसे मनाए देखा जाएगा।
निश्चित तौर पर ये राजनीतिक त्यौहार है और राजनीतिक पार्टियां जो हैं वो अपने अपने तरीके से इस त्यौहार को मनाना चाहती हैं, चाहे वो उसको समाज को बांटकर किया जाए या किसी भी रूप में किया जाए। कोई भी राजनीतिक पार्टी इसमें पीछे नहीं रही है। हालांकि शुरुआत भाजपा की तरफ से की गई थी, लेकिन उसके बाद समाजवादी और बसपा भी इसमें कूद गई है। तमाम तरह की प्रतिक्रिया Muslim समाज के लोगों की तरफ से आई। उनका साफ तौर पर यही कहना है कि चुनाव आते रहते हैं, हार जीत होती रहती है, लेकिन भाईचारा कम नहीं होना चाहिए। इस तरह के बयान समाज को नुकसान पहुंचाते हैं, सामाजिक भाईचारे को को ख़त्म करते हैं। विनेश पवार, news 18, Muzaffarnagar.